आज हम आपके लिए काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं यह जो कार आप देख रहे हैं यह है मर्सीडीज की S-Class 2006 मॉडल जिसको W221 कहते हैं यू कन सी यह कार इस ताइम और देख प्राज पर मौचूद है और इसको अब प्रेसर लिप्ट किया जाएगा क्यू S-450W 223-2024 में So make sure to watch this video till the end आपको इसका complete process दिखाते हैं के how it changed from old to new Let's start process जी एक्सेक्ट यह वही कार है 2006 मॉडल यह कार इस ताइम लिजस्ट मॉडल में प्रेस अपलिट हो गई है यह कार एक्सेक्टली सेम W223-S450-2024 लुक दे रही है आप देखी तो यह काफी ज्यादा amazing transformation है कि कैसे एक 2006 S-Class जो के आपको 85 लैक्स टू 1.5 करोड तक की पॉस्ट करती है और वो तोड़ा सा खर्चा करने के बाद यह कार लुक अलाइक 10 करोड की हो गई है आपको मैं फ्रेंट से बताओं तो इसमें फ्रेंट बोनट एंड फेंडर्स रिप्लेस करके न्यू मॉडल वाले इंस्टॉल किये गए हैं जोके बोल्ट अन फिटिंग के साथ आते हैं यह मैडल पार्ट्स हैवी गेज में अच्छी क्वालिटी में आते हैं न्यू एलिडी हैद लाइट्स एंड फ्रेंट बंपर को चेंज किया गया है ऐते ही क्रोम ग्रिल को इंस्टॉल भी किया गया है हैद लाइट्स का आपको बताओं तो यह कम्प्रेट ली एलिडी लाइट्स हैं और इसमें डेरनिंग लाइट फीचर है जिसको डियारल भी कहते हैं मुविंग ऑन साइट प्रोफाल मेजर चेंज जो आपको लगा होगा इसमें 20 इंजिस के रिम्स एंड टार्स को इंस्टॉल किया गया है और यह सेम एस 450 पैकेज वाले अलॉई बिल्स हैं इसके रावा साइड मिरर्स न्यू मोडल वाले इंस्टॉल किये गए हैं जिसमें बड़ी स्लेक डिजाइन में लाइट दी गई हैं बाकि आपको बताओं तो इसके रेर फेंडर्स को अल्टर करके न्यू फेंडर्स इंस्टॉल किये गए हैं ट्रंक क्रोम गार्णिश डिप्यूदर, क्रोम फ्रिंस एंड एग्सॉस टिफ्स को भी रिप्लेस करके न्यू इंस्टॉल किये गए हैं। ये कन्वर्जिन पॉल्ट ओन फिटिंग के साथ फिट की गई और कोई फास अल्ट्रेशन नहीं की गई। अगर कोई एल्ट्रेशन की गई है तो वो सिर्फ लेर फेंडर को कट किया गया है। बग की पॉल्ट ओन फिटिंग के साथ चीजों को इंस्टॉल किया है। फ्यूचर में इसके इंट्रियर के साथ भी वीडियो लेकर आएंगे। ऐसी इंफर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। शुक्रिया, अलाहाफेर।